घर पर हूँ उमीद करता हूँ कि आप भी मुझे घर बैठके देख रहे होंगे और अगर आप बाहर हैं तो किसी बहुत-बहुत जरूरी काम से रहेंगे क्योंकि अभी हम सब का खुद पे खुद से ये सवाल पूछना बहुत जरूरी है कि क्या मेरा बाहर जाना जरूरी है क मेरे लिए आसपास के लोगों के लिए आप पूछ रहे होंगे कि मैं इतना सवाल क्यों कर रहा हूं बदा को बुमबई एयरपोर्ट पे लोग जो सब अरसे लॉटे हैं जिनका एयरपोर्ट पर टेस्ट किया जा रहा है जो करोना टेस्ट में लो ड्रिस्क टेगरी में हैं एक स्टैंप लगा कि होम कॉरंटाइन के लिए भीजा जा रहा है या होटल भीजा जा रहा है यह समझा के कि दो हटते सोशल डिस्टिंस बना के रखे हैं अपने लिए आपके आसपास के लोगों के लिए लेकिन बिलीव इट और नॉट होम कॉरंटाइन का ठपा लगाने के बावजुद इनमें से कुछ यात्री ना सिर्फ शहर कि बलके देश के अलग-अलग हिस्सों में जा रहा है शादियों में जारें जुटियों पे जारें भीड़-बाड़ वाली जगाओं पे जारें पार्टिया कर रहें किस तरह की सोचवाई है क्या बन सकता है क्या समझ नहीं आरा लोगों को पाई साथ बेंजी करोना वाइरस चुटी पर नहीं काफी जोड शोड से काम कर रहा है ओवर टाइम कर रहा है इस रेस में वो आगे चल रहा है लेकिन रेस अभी बाकी है जीता नहीं है करो हम जीत सकते हैं हमें जीतना ही हो जाए अगर आप इस रेस को जीतने की कोशिश कर रहे हैं तो डॉक्टर्स, नर्से, मुनिस्पल कॉपरेशन, गॉवर्मेंट अथॉलिटीज, पुलिस, कई ऐसे लोगों की मेहनत को यू रेस के बीच लंगडी ना मारें ये पहली रेस, पहली ऐसी रेस होगी दुनिया में जिसमें सबसे पहले रुकने वाला रनर जीत जाएगा ना सरफ खुद जीतेगा, बाकि सब को जिताएगा, इस रेस में सब साथ जीतेगे, या फिर सब साथ हारेगे BMC इस स्टैंप को जो हातों पे लगाती है, स्टैंप को बैज ओफ ओउनर कहती है, बैज ओफ ओउनर क्यूंकि आप ना सिर्फ खुद को सुरक्षित कर रहे हैं, बलके बाकि कईयों की जान बचा रहे हैं जान बचाने वाले का सम्मान तो होना ही चाहिए, इस सम्मान का अपमान ना करें आप लोग, कुछ हफ्तों की बात है, फिर सब पहले जैसा हो जाएगा, किसी ने सोच समझ के ही कहा था, जान है तो जहां है, सोचिए और समझे, नमस्क्राइब